आज का वीडियो कुछ अलग है। मैं इसे सेवन मंथ पहले अपलोड कर चुकी थी और इसका जो शॉर्ट वीडियो था वो मेरा पहला शॉर्ट वीडियो था जो वायरल हुआ था, जिस पे 29 लाख व्यूज़ हैं और 1.3 लाइक्स हैं और इतने सारे उस पर कमेंट्स थे कि हमने कैसे बनाए, कैसे नहीं बनाया और बहुत सारे क्वेश्चंस थे। उस टाइम मैं वॉइस ओवर नहीं करती थी और मैं म्यूज़िक डालकर ही वीडियो अपलोड कर दिया करती थी। उसका भी बहुत बड़ा रीज़न है, किसी दिन बताऊँगी, बट आज मैं आपसे वो वीडियो फिर से शेयर कर रही हूँ और अपनी वॉइस के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि अगर आपको कोई भी उसको लेके कंफ्यूजन हो तो वो आपका दूर हो जाए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक टूटा हुआ ग्लास ले लिया है और इसके ऊपर मैं जूट रोप को रैप करती जा रही हूँ। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे ना कि आपने ये टूटा हुआ ग्लास क्यों लिया, टूटा हुआ ग्लास नहीं लेना चाहिए, बर्तन टूटे हुए यूज़ नहीं करने चाहिए। बट ये बर्तन कहाँ रहा ना, हम इसमें कोई पानी तो पियेंगे नहीं। मैं तो इसे एक मतलब ब्यूटीफुल सा प्लांटर बना रही हूँ, तो इसलिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। और ये वैसे भी वेस्ट होने वाला था। और पता है आपको, ये वीडियो मैंने इतनी फटाफट से बनाया था ना, एक ही दिन में बनाकर अपलोड कर दिया था, पता भी नहीं था आप लोगों को इतना पसंद आएगा। तो लो जी, हमारा ये ग्लास रेडी हो चुका है। अब हम फेविकॉल लगाएंगे और कट मिरर्स हम इस पे पेस्ट करते जाएंगे। और ये एक कॉटन का थ्रेड है जो कि आपको जहाँ पे सिलाई का सामान मिलता है ना वहाँ पे इजीली मिल जाएगा। तो इसमें कई तरह के कलर्स आते हैं, तो आप वो ला सकते हो। और मैंने इन मिरर्स की एक आउटलाइन सी बना दी है। और वैसे तो ये बहुत ही ईजी सा है, बट जैसे जो wax का काम करेंगे ना वो थोड़ा सा ट्रिकी है, तो उसमें बोलना ज़रूरी था। बट वॉइस ओवर तो मैं अभी कर रही हूँ तो ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए कि मैंने ये कैसे बनाया था। तो आउटलाइन सी बन गई है, मिरर पेस्ट हो चुके हैं। अब लेना है ईयरबड्स और ये मैं एक्रेलिक ऑरेंज कलर ले रही हूँ, फेविक्रिल के एक्रेलिक कलर लिए हैं। और कुछ नहीं करना, डॉट्स बना के मतलब फ्लावर जैसा कुछ बना दिया है मैंने। और मैंने बड़ी फास्ट एडिटिंग करी है, मतलब बोलना भी इसके साथ बड़ा मुश्किल हो रहा है मेरे लिए। अब मैं ले रही हूँ वाइट सीमेंट, इसमें थोड़ा पानी मिक्स करेंगे और ऐसा पेस्ट बना लेंगे और इसके अंदर डालकर फिर हम इसे डैप टैप करके इसकी पूरी एयर निकाल देंगे। इसकी जगह आप ग्रे कलर वाली सीमेंट का भी यूज़ कर सकते हो। और मैंने सूखी हुई टहनियाँ ली, इस पर भी बहुत सारे क्वेश्चन थे कि मैंने ये कलर क्यों नहीं किया इसके ऊपर। तो पहली बात तो मुझे ये ब्राउन कलर ही रखना था, और दूसरी बात ये कि जब हम इस पर पेंट कर देंगे ना तो ये बहुत ही आ, मतलब स्मूथ सा हो जाएगा, तो wax के फ्लावर इस पर मतलब टिकेंगे नहीं, तो इसलिए मैंने इनको ना आ, कलर नहीं किया था। रात भर के लिए इस सीमेंट को छोड़ देना है ताकि ये हार्ड हो जाए। wax के फ्लावर बनाने के लिए क्रेयॉन कलर्स का यूज़ करेंगे। बचे कुचे खूब सारे कलर्स मेरे पास पड़े थे और एक कैंडल ले रही हूँ, व्हाइट कलर की कैंडल ले रही हूँ। और इसके अंदर जो भी कलर के आपको फ्लावर बनाने हैं उसी कलर के क्रेयॉन को लेकर हम क्रश करके डाल देंगे और इसे बॉयल करना है। बट ऐसे सीधा डायरेक्ट गैस पे बॉयल नहीं करना है। एक बॉल में आपको गर्म पानी करना है और उसके अंदर आपको wax वाली कटोरी को रख देना है। तो आपको इस wax को ल्यूक वार्म रखना है, बहुत गर्म नहीं करना। और एक बॉल में जैसे मैंने बॉल ले रखा उसमें चिल्ड वाटर डाला है, बर्फ़ डाल के पानी डाल रखा है। तो अब आपको अपनी फिंगर को पहले ठंडे पानी में डालना है और फिर उसके बाद wax में डिप करके और जिस जहाँ पे भी आपको फ्लावर बनाने हैं, दो फिंगर से तीन फिंगर से आप इसे बनाते जाओगे तो ये wax के फ्लावर अपने आप बन जाएंगे। और ये हाँ डेलिकेट होते हैं लेकिन थोड़े से टूट भी जाएंगे तो भी बहुत सुंदर बनेंगे। इन wax Flower से रिलेटेड एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा था कि ये बहुत डेलिकेट है, टूट जाएंगे या ख़राब हो जाएंगे, मेल्ट हो जाएंगे गर्मी में, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप इसे हाँ डेलिकेट है, आप इसे छुओगे हाथ लगाओगे तो टूट जाएंगे, लेकिन आप इसे अगर कहीं ऊपर की साइड में डेकोरेट करके रखोगे तो ये नहीं टूटेंगे। और वैसे भी इनको बनाना इतना ईजी है कि अगर ये टूट भी जाते हैं और मतलब थोड़े से डस्ट से ख़राब भी हो जाते हैं तो आप इसे दोबारा बना सकते हो। और हाँ, आप इसको जैसे बहुत ज़्यादा हीट वाली जगह पे मत रखो, जैसे हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे रखोगे तो साल दो साल कहीं नहीं जाने वाले हैं, आप आराम से इसको बना के लगा सकते हो। तो लो जी, हमारा ये craft रेडी हो गया है और मैं बोलना बहुत कुछ चाह रही हूँ बट वीडियो पूरा <laughs> ख़त्म हो गया है। तो चलो फिर मिलूँगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में अगले हफ्ते।